नमस्कार निएज भी हर में एक बार फिर से आपका स्वागत है जैसा कि आपने देखा होगा अगर नहीं देखा है तो नीचे वाले वीडियो में देखिए ना हमने राजत से खास बात चित की है, राजत के प्रवक्ताओं से बात की चित की है, इस दोरान उन्होंने सिधा सिधा हमला बोला है BJP पर कि BJP नितियरिशखुमार को बचा रही है, यह कहा सके मुझपरपूर में जिस तरह के मानतों को शरमसार कर देने वाली घटना हुई है, इसमें बहुत सारे अधिकारी या नेताओं को बचाने का रोप सिरा सिरा राज़त ने बीजेपी पर लगाया है। इसी मुद्य खुलेकर जब हमने भाजपा के प्रवक्ता प्रेमर्जन पटेल जी से बात की तो देखी उन्होंने इस खास बात्चीत में क्या कुछ कहा। तो यह सरकार ने खुद जो है से उस पर कारवाई किया है। जिपच्च के लोगों का मांग था कि सीडियाई से जाच कराई जाए। सरकार में पुरब तो सीडियाई से उसको सुपूर्द करने का काम किया। इसमें विपच्च के लोग आरोप लगा रहे हैं वो उनका देदुन्याद है। वो बोले है कि आप दबाओ में आकर के तब जाच का रहे हैं ने तो आपका जाच काने का मन नहीं था। विपच्च का मांग था सीडियाई से जाच और हमने सीडियाई को दे दिया। इसमें जो यह से दबाओ का क्या बाप है। उनका ये भी आरोप है कि सीडियाई तो बीजेपी अमित्शाह यह सब की कटकुतली है जैसा वो नचाएंगे वैसा सीडियाई नाचेगी। जआतं से आम पूछ लिए उनके जब जीडियाई उनकी सरकार थी और उस समय सीडियाई कारवाई करती थी खुद उनको जैसे जड़। जो कॉंग्रेस की सरकारे थी हैं। जड़। के लोग सीडियाई को खुद नचाते रहे हैं तो उनको तो लगता है। सब्सक्राइब कोई दवाब नहीं भारती जनता पार्टी का है ना कोई सरकार का है जी और एक आरोप उन्होंने और भी लगाया है कि जब भी कभी खुलासा होगा तो इसमें जो नाम आएंगे वो बीजेपी और जदियू के ही बड़े-बड़े लोगों के नाम आएंगे किसी पार्टी का जलति हो जो भी जदन में घचना को अंजाम देने का काम किया है जो भी इस कुकर में भागिदार होगा उसको की भीवप बकपसी नहीं जाएंगे सरकार ये कानून के राज का सरकार है सभी के लिए बराबर है कानून और कानून में कोई बड़ा छोटा नहीं होता है, कोई दलगत भावना के काम नहीं करती है, ना सरकार काम करती है, ना कानून कार्व करती है, इसलिए कानून के तार जोड़ी आएगा, जिसके भी नाम आएगे, उन सबी पर कारवाई होगी, अगर नितीश कुमार का भी नाम अगर आगिए तो क्या उंतों भी करदाई होगी कर देगा मैंने कि कानून में कोई बड़ा नहीं होता है कानून के बराबर होता है और कानून में जिसके उपर अगर बात है और दूद को को नहीं है चारा गोताला का उनके उपर मुकदमा किया था तो मुझे कुछ नहीं काना है लेकिन हमारी सरकार में CVI के उपर सोई दराव नहीं है CVI स्वतन करूप से काम करती है जिसका भी नाम उस घटना में आएगा उसके उपर कारवाई होगा एक आखरी सवाल आज राजद ने और माले लोगों ने बिहार बंद का आवान किया था क्या ये बिहार बंद सफल हुआ है जन्ता ने नकार दिया है इसलिए कि उन लोगों के उपर खुद आरोप है जब उनका सासंकाल था तो किस परकार से जन्ता को उन्होंने तबाह करने का काम किया था बिहार में हट्याय होती थी अफरन होता था दकैटी की घटनाय होती थी लूट की घटनाय होती थी कोई भी दकी सुरच्षित नहीं राता था कोई भी कारवाई नहीं होता था इसलिए वो ऐसे लोगों के उपर जिनके खुद चेहरे धागदार है कोई भरस्काचार की आलम में लिपता है कोई अफराज के मामले में जो ऐसे दोसी पाए गए है तो ऐसे लोगों पर कोई जनता विश्वात नहीं कर रहे है विहार की जनता और विहार की जनता में भूगता है देखा है वो ऐसा सासन अब दुबारा नहीं चाहता है जो राहत और जो सांती NDA सरकार में विहार को मिली है यो इससे दूर नहीं होना चाहता है उसको लगता है यही सासन मेरे लिए अच्छा है और यह बरकरार रहे लालू परिवार पर समन जारी हो गया सर इस पर आप क्या पुरा परिवार ही अब जेल जाने की नौबत में आ चुका है अब जरूर उनोंने किया है जैसा कि आपने सुना करवाई करते हुए उन्होंने ये भी आस्वासन दिया है कि नितीश कुमार भी इसमें दोशी साबित होंगे तो कानून अपना काम करेगा कोई किसी को नहीं बचा रहा है वहीं भाजपा CBI को कट पुतलियों की तरह नचा रही है जब इस प्रश्ण को हमने उनके सामने रखा तो उन्होंने कहा कि पहले आरोब कौन लगा रहा है ये भी तो देखिए लालू प्रसार यादव सजायाता है और उनके परिवार पर भी समन जारी हो चुका है वह खुद जेल जाने की तयारी करें और जितनी संपत्ती उन्होंने अरजित की है उसका लेखा जोखा बिहार की जनता को दे वहीं बिहार बंद को असफल बढ़ाते हुए उन्होंने कहा कि जनता इनको जान चुकी है दुबारा मौका देना तो दूर की बात है जनता इनकी तरफ देखना भी मनजूर नहीं करेगी इसी तरह के खबरों के साथ आप निउस भिहार के साथ बने रहें हम पलपल की खबरों के साथ आपको अप्डेट करते रहेंगे धन्यवाद